सो हेलो गाइज, मैं हूं गौतम और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haryana College admission 2021 के ऊपर। किसी भी मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम नहीं आया तो अब आपका एडमिशन कैसे होगा, ये जो आपका सबसे बड़ा डाउट है, आज की वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं कि भाई वो कैसा तरीका है, कौन सा ऐसा यहाँ पर ऑप्शन है जिससे आप अब भी एडमिशन है वो ले सकते हो, क्या आपको करना पड़ेगा, कौन सा वो आखिरी मौका आप कह सकते हो जिसमें अब आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो गाइज वीडियो को लास्ट तक देखिए, अपने दिमाग को खोल लीजिए, क्योंकि आज की वीडियो में आपको ध्यान से सुनना है मैं क्या कह रहा हूँ, कैसे कह रहा हूँ और आपको क्या करना है, ठीक है। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब यहाँ पर एक सीरीज स्टार्ट करेंगे open counselling के ऊपर, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा उस ऑप्शन का नाम है, उस मौके का नाम है open counselling, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या-क्या करना पड़ता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कैसे क्या करना पड़ेगा, कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान रखनी है, इन सब टॉपिक्स के ऊपर आपको अलग-अलग वीडियोस मिलेंगी, वो वीडियोस आपको देखनी है और कहीं ना कहीं आपका एडमिशन है वो यहाँ पर डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। बट शर्त क्या है, आपको वीडियोस देखनी है, कोई स्टेप है वो मिस नहीं करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब रखो ताकि आपको नोटिफिकेशन है वो मिल जाए, ठीक है। तो चलिए गाइस अब फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हाँ गाइस, आप लोग अपने स्क्रीन पे बिल्कुल सही देख रहे हो, हम बात करेंगे open counselling की, या फिर इसे ही हम बोलते हैं फिजिकल काउंसलिंग, या फिर कहीं कहीं इसे बोलते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन रिपोर्टिंग, ठीक है। तो गाइज इसके ऊपर हम बात करेंगे ये क्या होती है, इसके थ्रू आपको कैसे अब एडमिशन मिल जाएगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। तो गाइज सबसे पहले हम बात करते हैं what is open counselling या फिर what is फिजिकल काउंसलिंग, यानी कि ये ओपन या फिर फिजिकल काउंसलिंग होती क्या है। सो गाइज अगर आपने यहाँ पर मेरिट लिस्ट के लिए अप्लाई किया था, आपका नाम नहीं आया है कॉलेज एडमिशन्स के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर अब आपको एक मौका दिया जाता है सबसे लास्ट में, उसे ही हम बोलते हैं फिजिकल या फिर open counselling. अब इसमें भी गाइज यहाँ पर कुछ नए रूल्स हैं वो लागू कर दिए गए हैं जब से कोविड आया है, यानी कि कोरोना आया है, तो उनके ऊपर हम बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि पहले क्या होती थी फिजिकल open counselling और अब यहाँ पर जब आप एडमिशन लोगे तब यहाँ पर आपको कैसे क्या करना है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको पहले बताता हूँ, जब हम एडमिशन लेते थे तब यहाँ पर जिसका नाम भाई मेरिट लिस्ट में नहीं आया वो कॉलेज जाते थे, वहाँ पर अपनी फ़ीस पे करते थे, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाते थे और उनका एडमिशन है वो हो जाता था, ठीक है। और वास्तव में इसे ही बोलते हैं भाई फिजिकल काउंसलिंग, ठीक है, क्योंकि यार फिजिकल काउंसलिंग का मतलब ये होता है कि भाई जाओ और अपनी काउंसलिंग करवा लो, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर जब से कोविड आया है, यहाँ पर डिपार्टमेंट ने इसका भी नाम है उसको फिजिकल से धीरे धीरे open counselling कर दिया। और इसमें ये क्या करते हैं, इसका भी जो सिस्टम है वो वैसे ही बना दिया जैसे मेरिट लिस्ट का था, यानी कि सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, आपको एक डेट दी जाएगी जो कि अभी तक बताई जा रही है 28 सितंबर, जो कि आगे चल के मे बी चेंज हो सकती है, तो वो तो हम आपको बता देंगे, आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। तो उस डेट को आपको सभी को, जिसका भी नाम नहीं आया या फिर जिसने पहले रजिस्टर नहीं किया था एडमिशन जो लेना ही नहीं चाहता था लेकिन अब उसका मूड बन गया है, तो वो सब यहाँ पर रजिस्टर करेंगे, ठीक है, जैसे कि आपने पहले किया था, ठीक है।
वैसे रजिस्ट्रेशन करना है दोबारा से, और यहाँ पर जिनको नहीं करना होगा, अगर जिन्होंने पहले कर रखा है तो वो वीडियोज़ हम बता देंगे आपको, अभी तक अपडेट नहीं है इसके ऊपर कि दोबारा करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो मे भी करना भी पड़ सकता है दोबारा या फिर ना भी करना पड़े, वो आपको बता देंगे, ठीक है। तो वो आप टेंशन ना लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद हम बात करें, यहाँ पर दोबारा से एक मेरिट लिस्ट आती है जिसको हम बोलते हैं open counselling मेरिट लिस्ट। अब तक क्या आ रही थी, अब तक यहाँ पर मेरिट लिस्ट थी, ठीक है, लेकिन अब आएंगी open counselling merit list, first second कितनी भी आ सकती हैं। उनमें जिन स्टूडेंट्स का नाम आएगा उनको उसी दिन, ये बात ध्यान रखना, ठीक है, ये इसमें चेंज नहीं किया। पहले भी यही होता था कि भाई जिस दिन आप जाओगे उसी दिन फीस पेमेंट होगी, उसी दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। तो अब भी यहाँ पर यही रखा गया है कि उसी दिन जिस दिन आपका नाम आ गया आपको कॉलेज जाना है, अपनी फ़ीस है वो पैसे लेके जाने हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, वहाँ पर जमा करवाने हैं, और आपको अपनी फ़ीस पे करते ही एक स्लिप मिल जाएगी, आपका एडमिशन है वो हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ तरीका है। अब यहाँ पर जो open counselling आई है नई और जो फिजिकल काउंसलिंग यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है इन चीज़ों को, ठीक है, समझ गए। यानी कि पहले क्या होता था, पहले कोई दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ता था, डायरेक्ट हम कॉलेज जाते थे, वहाँ पर जाकर डॉक्यूमेंट जमा करवाए, फ़ीस पे करी, एडमिशन हो गया। लेकिन अब इन्होंने क्या किया, जब से कोविड आया है इन्होंने क्या कर दिया कि भाई फिजिकल आप कॉलेज जाओगे भीड़ बढ़ेगी, ये होगा वो होगा, तो इन्होंने क्या किया कि भाई दोबारा से आप रजिस्टर करो घर बैठे, हम एक लिस्ट निकालेंगे, उस लिस्ट में जिसका नाम आ जाए वो जाकर अपना एडमिशन है वो करवा लें, ठीक है। तो गाइज़ ये होता है पूरा का पूरा तरीका open counselling या फिर फिजिकल काउंसलिंग का। अब आपको दो तीन दिन के अंदर कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, एक नोटिस मिलेगा, ठीक है, वेबसाइट के ऊपर, और उसमें आपको सब कुछ बताया जाएगा कि भाई कैसे क्या करना है, किस डेट को क्या होगा। मे बी ये डेट्स हैं वो चेंज हो सकती हैं, अट्ठाईस सितंबर को थोड़ा और आगे बढ़ा सकते हैं, तीस सितंबर कर सकते हैं, ठीक है। तो वो सब कुछ आपको जब नोटिस आ जाएगा तब एक वीडियो अच्छे से और मिल जाएगी open counselling के ऊपर, और वैसे वीडियोज़ आती रहेंगी अब, जैसे कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या लेके जाने हैं और कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं। अगर आपने वहाँ पर गलती कर दी तो आपका एडमिशन होते होते भी रुक सकता है गाइज, ठीक है। वो गलतियाँ नहीं करनी है, आपको सारी वीडियोज़ हैं वो देखनी है, चाहे आप मेरी देखें या फिर किसी और की, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई आप मेरी वीडियोज़ देखें, बट गाइज आपको कोई गलती नहीं करनी है, ठीक है। मैं ये चाहता हूँ कि भाई आपका एडमिशन कहीं ना कहीं हो जाए, ठीक है, और हम आपके बिल्कुल साथ हैं। कोई भी दिक्कत आपको आती है तो भाई आप कमेंट कर दीजिए। हाँ, एक दो दिन से मैं बिज़ी था, मेरा एक एग्ज़ाम था, तो मैं कमेंट्स की रिप्लाई अच्छे से नहीं कर पा रहा था, लेकिन अब आपको वीडियोज़ भी प्रॉपर मिलेंगी, साथ ही साथ आपके कमेंट्स का रिप्लाई भी करेंगे, ठीक है, समझ गए। तो मैंने आज आपको बता दिया है ओवरऑल क्या होता है open counselling का, ठीक है, ओवरव्यू बता दिया है। अब इसके ऊपर आपको डीपली एक एक वीडियोज़ मिलेंगी, सारे वीडियोज़ को आपको देखना ज़रूर है, ठीक है। बार बार ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि अभी यहाँ पर आपको नहीं पता है और आप वहाँ नहीं लेके जाते हो, जैसे कि आप खड़े हो वहाँ पर, ठीक है, मान लो टीचर के सामने, टीचर ने वो डॉक्यूमेंट मांगा, अगर आपने नहीं दिया तो फिर आपको कहेंगे भाई जाओ नेक्स्ट बंदे को बुला लेंगे, ठीक है। तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कारण यहाँ पर एडमिशन है वो रुक सकता है, समझ गए। इसीलिए बता रहा हूँ बार बार कि वीडियो सारी की सारी देखनी है, चैनल को सब्सक्राइब रखो। ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। एक बार मैं फिर से पूरी वीडियो को रिवाइज कर देता हूँ। गाइज अगर आपका नाम यहाँ पर किसी भी मेरिट लिस्ट में नहीं आया है या फिर आप पहले एडमिशन नहीं ले पाए थे, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए थे, तो अब आपके पास एक मौका है जिसे हम बोलते हैं open counselling या फिर फिजिकल काउंसलिंग, ठीक है। उसके अंदर आपको रजिस्टर करना है या फिर शायद जिनको पहले रजिस्टर जिन्होंने कर रखा है उनको नहीं करना होगा तो वो आपको बता देंगे, ठीक है। तो गाइज़ वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पर मेरिट लिस्ट लगेगी, उसमें अगर आपका नाम आ जाता है वो टेंशन नहीं लेनी है, उसमें यहाँ पर मेरिट ज़्यादा हाई नहीं जाती है, ठीक है, क्योंकि जिनके हाई परसेंटेज थे उनका एडमिशन ऑलरेडी हो चुका है। हाँ, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके अभी भी हाई परसेंटेज है 95, 96, उनका एडमिशन भी नहीं हो पाया है, तो उसके पीछे रीज़न है, उसके लिए एक वीडियो आने वाली है, उनको अब ये गलती दोबारा नहीं करनी है, ठीक है। वो गलती क्या है वो मैं आपको बताऊंगा उस वीडियो में, ठीक है। तो जिनके भी हाई परसेंटेज हैं जैसे कि 80 प्लस, 90 प्लस और जिनका एडमिशन नहीं हुआ है वो यहाँ पर उस वीडियो के लिए वेटिंग करते रहें, वीडियो बहुत जल्दी मिल जाएगी, वो गलती अब आपको नहीं करनी है, ठीक है। सो गाइज हम बात कर रहे थे open counselling की, तो जैसे मेरिट लिस्ट आएगी जिसमें उसका नाम आएगा उसी दिन आपको फीस लेके जानी है, ठीक है। तो भाई अपने पैसे वगैरह का भी इंतजाम रखिए घर पे और यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिए। जैसे डेट्स आती हैं, जैसे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होते हैं, open counselling की मेरिट लिस्ट आती है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन सारी वीडियोज़ मिलती रहेंगी और यार आपको टेंशन नहीं लेनी है। मैं यहाँ पर भाई विश्वास दिलाता हूँ सभी का एडमिशन हो जाएगा, बस यहाँ पर जो स्टेप्स आपको बताए जा रहे हैं उनको फॉलो कीजिए।
कोई ना कोई।
कोई कॉलेज चाहे वो नॉर्मल हो, ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि भाई हाई फाई कॉलेज मिलेगा आपको, ठीक है, नॉर्मल से नॉर्मल कॉलेज आपको मिल जाएगा, एक अच्छा कॉलेज, ठीक है। तो guys wish you all the best, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।